Assalam u Alaikum my YouTube family, कैसे हैं आप सब लोग? इंशाल्लाह जी सब लोग ठीक ठाक होंगे, फिट फाट होंगे और फर्स्ट क्लास होंगे। तो जी आज की हमारी वीडियो होने वाली है बहुत ही इंटरेस्टिंग, क्योंकि सिर्फ एक चुटकी पाउडर से बनने वाला है यहाँ बहुत ज़बरदस्त रायता। और इसमें मैं आपको बताऊंगी कि आप sabaz mirchon को साबुत किस तरह से एक से दो माह के लिए बेहतरीन फ्रेश स्टोर कर सकती हैं, किस तरह से आप ग्रीन चिली का पेस्ट जो है वो फ्रोज़न हुए बगैर जो है वो फ्रेश रख सकती हैं। उसके अलावा हम इसमें बताने वाले हैं पुदीने को स्टोर करने के तीन तरीके बेहतरीन किस्म के, जिससे रमज़ान में आप कोई भी रायता चटनी जो है वो फटाफट से बना लेंगी। लेकिन उससे पहले अगर बहन का चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा और बेल का बटन लाजमी प्रेस करके आइएगा। करते हैं जी वीडियो को स्टार्ट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अगर आप लोगों ने मेरी कल की वीडियो को देखा होगा तो आपको पता चलेगा कि जो आज की वीडियो है वो हमारी कल की वीडियो से ही लिंक कर रही है। यहाँ हमने लिया है जी चार गट्टी pudina, जिसको हमने पत्ता पत्ता करके जो है वो तोड़ लिया हुआ है। इसके अंदर डंडल आपने बिल्कुल इस्तेमाल नहीं करना है जब आपने पुदीने को स्टोर करना है या इसकी चटनियाँ बना के स्टोर करनी है। जिस तरह एक एक पत्ता करके तोड़ा जाता है ना, उस तरह से आपने पुदीने को तोड़ना है। और ग्रीन वेजिटेबल्स जब भी आपने वॉश करनी है, धनिया, pudina, पालक या इस तरह की कोई भी ग्रीन वेजिटेबल्स, मेथी होगी, मेथरे हो गए, आप हम लोग क्या करते हैं कि बास्केट में डालते हैं और टैप चला देते हैं ऊपर से ना, और उसको धो लेते हैं। हम समझते हैं कि इसके अंदर से जो है वो डर्ट बिल्कुल रिमूव हो गया हुआ है, ऐसा बिल्कुल नहीं होता, क्योंकि जो ग्रीन वेजिटेबल्स होती हैं उसके अंदर जो रेत होती है ना, उसका पोर्शन, डस्ट का पोर्शन ज़्यादा होता है, ठीक है। उसके पत्तों के ऊपर भी जो है वो डस्ट ज़्यादा जो है वो स्टिक हुई होती है। तो अगर आप उसको टैप चला के उसके नीचे रख देते हैं ना, तो उससे क्या होता है कि जो आपकी बास्केट होती है ना, उसके पैंदे में रेत रह जाती है और वो नहीं बहती है, जिसकी वजह से अक्सर पालक के अंदर या पुदीने के अंदर जो है ना वो एक किरक वाला फ्लेवर रहता है। ये देखें, आपने हमेशा जब भी कोई ग्रीन वेजिटेबल्स वॉश करनी है, खुला बर्तन लें, उसके अंदर सारी वेजिटेबल्स को ऐड करके उसको दो से तीन दफ़ा लाजमी वॉश करें। जैसा कि आपको पानी के अंदर नज़र आया है कि नीचे पैंदे में जो है वो मट्टी बैठ गई हुई है, तो इसलिए कभी ये गलती मत करें, और स्पेशली जब आपने इनको स्टोर करना हो तो इसलिए इसकी सफाई सुथराई पे, जैसा कि मैंने आपको अपनी लास्ट वीडियो में बताया था कि आपने लाजमी फोकस करना है। ये देखिए हमने पुदीने को जो है वो दो पानी वॉश कर लिया हुआ है और ये अब पानी जो है वो ऑलमोस्ट साफ़ है, यानी कि इसमें से तमाम डर्ट जो है वो रिमूव हो चुकी हुई है। यहाँ पुदीने को अच्छे तरीके से वॉश करने के बाद मैंने सेपरेट कर लिया हुआ है और इधर हम करेंगे जी Green Chillies को अच्छे तरीके से वॉश। Green Chillies के साथ मामला कुछ इस तरह के होते हैं कि हमें इसका पेस्ट चाहिए होता है, चटनी चाहिए होती है और गार्निशिंग के लिए हमें साबुत भी चाहिए होती हैं। तो कल की मेरी एक वीडियो पे मेरी एक बहन का कमेंट आया था कि यार रमज़ान के लिए चीज़ें स्टोर कर रही हो, इसके बाद ये ख़त्म होने वाली हैं। ऐसी बात बिल्कुल नहीं होती है। घर में अक्सर चीज़ें जो है वो मेल हज़रात ला के दे रहे होते हैं, तो वो अफ्तारी से कुछ टाइम पहले ही आए होते हैं और रोज़ा होता है तो बार बार जो है वो मार्केट के चक्कर लगवाना अच्छा नहीं होता। तो इसलिए आप उन चीज़ों को स्टोर करके रखें जो आपको डेली बेसिस पे चाहिए हैं, और ताकि अफ्तारी का काम जो है वो कम हो सके और उसके अलावा जो है ना आप टाइम पे चीज़ें जो है वो प्रिपेयर कर सकें। तो इसलिए चटनियाँ वगैरह जो है वो कोई भी फ्राई आइटम बनाएंगी तो आपको पता है पुदीने का रायता जो है वो एक मस्ट जो है वो हमारा होता है। और उसके अलावा Green Chillies जो हैं वो पकौड़ों में, समोसों में, हर चीज़ में जो है वो ऐड हो रही होती है, दही भले वगैरह, चना चाट वगैरह में। तो इसलिए इस तरह की चीज़ों को लाजमी आपने स्टोर करके रखना है। तो Green Chillies को अच्छे तरीके से वॉश करने के बाद ये देखें मैंने एक किचन टावल लिया है, ठीक है, पेपर टावल जो होता है, टिश्यू पेपर, उसके ऊपर इसको अच्छे तरीके से स्प्रेड कर देना है और इसको आपने करना है ड्राई। जिन Green Chillies को आपने स्टोर करना है ना, इस तरह से अगर आप ग्रीन चिली को स्टोर करेंगे ना तो यकीन माने कि ये एक माह बिल्कुल फ्रेश रहेंगी। तो यहाँ आपने इसको अच्छे तरीके से साफ़ कर लेना और ये देखें मैंने एक एक ग्रीन चिली को पकड़ के जो है ना वो अच्छे तरीके से ड्राई किया हुआ है। Green Chillies हमारी हो गई हैं ड्राई, जिनको हमने साबुत स्टोर करना है। अच्छी क्वालिटी की आपने Green Chillies लेनी है जो आपने स्टोर करनी है, बिल्कुल मुरझाई हुई और जिनके ऊपर वो झुर्रियाँ सी आई होती हैं वो नहीं लेनी, जिनका कलर ख़राब हो रहा हो वो बिल्कुल भी नहीं लेनी है। अब ये वाली जो बास्केट वाली Green Chillies है ना, ये मैंने फ्रेश स्टोर करनी है और बाकी की ये जो Green Chillies है इसका हमने बनाना है Paste। अब जिनको आपने फ्रेश स्टोर करना है ना, उनके ऊपर से आपने ये डंडियाँ लाजमी रिमूव करनी है और डंडी को पूरी रिमूव करना है। ये देखिए जैसे ये मैंने तोड़ी है, आधी उसके साथ रह गई है, ऐसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए। ये जो डंडी है ये पूरी की पूरी रिमूव होनी चाहिए है, अगर नहीं हो तो इसको आप नाइफ़ से कर लें। ये देखिए आप इस तरह से तोड़ेंगे तो ये ईज़िली सेपरेट हो जाएगी, लेकिन कंप्लीट सेपरेट होना लाजमी है क्योंकि हमेशा ग्रीन चिली जो है वो इसकी डंडी से ख़राब होती है, ठीक है। अगर आपने ये अच्छे तरीके से रिमूव की होगी तो ग्रीन चिली जो है वो एक से दो माह बिल्कुल फ्रेश पड़ी रहेगी, क्योंकि सबसे पहले इसका डंडल ब्लैक होना स्टार्ट होता है। आपने अक्सर देखा होगा पहले वो मुरझाता है, उसके बाद जो है वो ग्रीन चिली ख़राब होती है। तो इसलिए आपने इस डंडल को लाजमी रिमूव कर देना है और इसको जो है वो आपने किसी ज़िपर बैग में जो है वो लॉक करके रख देना है। चाहे तो आप किसी टिफ़िन बॉक्स में भी लॉक करके रख सकते हैं, ठीक हो गया। तो ये Green Chillies जो हैं वो आप एक माह आराम से यूज़ कर सकती हैं जब इसका डंडल ऊपर से अच्छे तरीके से रिमूव हुआ होगा। ये देखें ये हमने जो है वो जो साबुत यूज़ करनी है गार्निशिंग के पर्पज़ के लिए, चना चाट, दही भले, जिसमें भी आपने यूज़ करनी है, बहुत ईज़िली इस तरह से आप Green Chillies के पैक बना के जो है वो स्टोर कर सकती हैं। तो सेकंड वे जी है हमारा ग्रीन चिली का Paste। जिनका आपने Paste बनाना है उसको दरमियान में से कट लगा के लाजमी चेक करना है, क्योंकि इसके अंदर अक्सर सुंडियाँ वगैरह भी होती हैं, इंसेक्ट वगैरह होते हैं, तो इसलिए इसको लंबाई में लाजमी कट लगाइएगा। तो, तो पहले जो मैंने वीडियो बनाई थी स्टोरेज की, वो मैंने बनाई थी प्रोसेसर के अंदर, लेकिन प्रोसेसर के अंदर जो है वो इतना फ़ाइन Paste नहीं बनता है जितना ब्लेंडर में बनता है। तो यहाँ हमने जिन Green Chillies का Paste बनाना है उतनी हमने ऐड कर दी। इसके अंदर मैंने पाँच टेबल स्पून भर के vegetable oil, cooking vegetable oil जो आप यूज़ करती हैं तो वो आपने इसके अंदर पाँच टेबल स्पून भर के ऐड कर देना है। यहाँ मैं वन टेबल स्पून जो है टी स्पून कह लें, क्योंकि बाद में हम Paste के अंदर जहाँ भी सालन के अंदर ये Paste वगैरह यूज़ करते हैं तो नमक हम अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग ऐड कर रहे होते हैं, इसलिए यहाँ वन टीस्पून जो है वो नमक ऐड कर रही हूँ। इसको आपने कर लेना है जी ग्राइंड। और क्योंकि आप इसको थोड़ी ड्राई ग्राइंडिंग कर रही हैं तो जग में करना थोड़ा मुश्किल होता है, इसलिए आपने जो पॉज का बटन है उसको यूज़ करना है और वक्फे वक्फे से इस तरह से जग को उठा के शेक करके फिर आपने इसको ब्लेंड करना है। अदरवाइज़ इसकी ब्लेंडिंग थोड़ी मुश्किल हो जाती है। अक्सर लोग क्या गलती करते हैं कि ग्राइंडर को चला देते हैं और फिर वक्फे वक्फे से इसको शेक नहीं कर रहे होते, जिसकी वजह से मोटर हीट हो जाती है और जो मशीन है उस वो ख़राब हो जाती है और उसकी कारकर्दगी भी ख़राब होती है।
इसलिए इलेक्ट्रॉनिक्स की जो चीज़ें हैं उनको ज़रा पॉज दे के चलाया करें। और ये देखें इस तरह से थोड़े थोड़े वक्फे के बाद जो है वो हम इसको शेक कर रहे हैं, क्योंकि ये बिल्कुल ड्राई ग्राइंडिंग जैसा है, तो इसलिए मशीन को जो है वो ज़रा आपने ध्यान से यूज़ करना, पॉज का बटन यूज़ करते हुए इसको आपने ग्राइंड कर लेना। और ये देखें एक बहुत फ़ाइन पेस्ट जो है वो हमारे पास बन के रेडी हो गया है। इसको किसी भी एयर टाइट कंटेनर के अंदर निकाल लें। ये देखिए, और एयर टाइट कंटेनर जो है वो बिल्कुल ड्राई होना चाहिए है। इसको टिश्यू पेपर से अच्छे तरीके से ड्राई कर लें। और ये सारा पेस्ट जो है वो हमने कंटेनर के अंदर जी कर लिया है शिफ्ट। और इसके अंदर आपने कभी भी वेट स्पून यूज़ नहीं करना है, इसका अपना स्पून इसके अंदर एक छोटा रख दें, या जब भी स्पून यूज़ करें कोशिश करें कि इसके अंदर ड्राई स्पून को यूज़ करें ताकि इसके अंदर फंगल ग्रोथ बिल्कुल भी नहीं हो। ठीक हो गया जी। और अब हम बनाने लगे हैं जी पुदीने की चटनी। जैसा कि आपको पता है mint का जो रायता होता है, मुझे ज़ीरे के रायते से यकीन माने ज़्यादा mint का रायता पसंद है। मैं किसी भी रेस्टोरेंट में जाऊँ सबसे पहले mint का रायता ऑर्डर करती हूँ। तो यहाँ हम बनाने लगे हैं पुदीने की चटनी। इसमें आपने क्या करना है, बेस में Green Chillies लाजमी ऐड करनी है। बिल्कुल ये भी ड्राई ग्राइंडिंग जैसा होने वाला है। पुदीने के अंदर पानी है क्योंकि इसको हमने वॉश किया है, लेकिन इतना पानी नहीं है। तो बिल्कुल आपको भी सेम इस तरह जिस तरह मैंने आपको Green Chillies के पेस्ट में बताया कि पॉज दे के आपने मशीन को चलाना है और वक्फे वक्फे से शेक करके आपने इसको ग्राइंड कर लेना है। तो ये हमारे पास जो है वो एक स्मूथ टेक्सचर जो है जब पुदीने का आ जाएगा तो बाकी की जो Green Chillies हैं वो मैंने अब इसके अंदर ऐड की हैं। पहले इतना ज़्यादा मैंने इसके अंदर Green Chillies को ऐड नहीं किया था। Pudina जब थोड़ा फ़ाइन हो गया तो बाकी की Green Chillies ऐड कर दी हैं। और साथ ही हमने इसके अंदर जो दो टीस्पून भर के जितना जो है ना वो नमक इसके अंदर ऐड कर दिया, क्योंकि रायता बनाते वक्त हम नमक जो है वो अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग इसके अंदर एडजस्ट कर सकते हैं। और यहाँ देखें जी पुदीने की चटनी बहुत फ़ाइन ग्राइंड हो चुकी हुई है। ये सारे काम जो है मैंने आप लोगों के साथ टिकटॉक पे शेयर किए थे पहले, वो प्रोसेसर में शेयर किए थे, लेकिन प्रोसेसर में इतनी फ़ाइन चटनी बन के तैयार नहीं होती है जितनी ब्लेंडर में होती है। तो कोशिश करें कि आप ब्लेंडर में इसको बनाएं। तो ये देखें जी चटनी हमारी बन के होगी है तैयार। अब हम इसको निकालेंगे जी किसी भी आइस क्यूब्स में निकाल लें। यहाँ मैं सिलिकॉन की बेस वाला आइस क्यूब यूज़ कर रही हूँ क्योंकि इसमें ईज़िली जो है ना इसको निकालना आसान होता है। इसमें से
और अगर आइस क्यूब्स ना हो घर में तो आप इसको किसी ट्रे के ऊपर अच्छे तरीके से स्प्रेड कर लें और इसको फ्रोज़न कर लें। बाद में इसके जो है जिस तरह से हम निशान लगा लेते हैं, मार्क लगा के और इसकी टुकड़ियाँ बना के जो है वो स्टोर कर लें। तो ये देखें जी सारी सिलिकॉन की ट्रेस जो हैं वो अच्छे तरीके से फिल कर लेनी है आपने और इसको हमने फ्रीज़ कर लेना है। फ्रीज़ होने के बाद जो है वो हमने ये देखें इनको ज़िप लॉक बैग में निकाल लिया हुआ है। ये तो वो काम थे जो मैंने कल की डेट में किए और आज आप लोगों के साथ शेयर किए। और ये वाले जो काम है ना, आप यकीन मानिए कि ये मैंने कोई छः माह पहले किए थे, क्योंकि बीच में जो है वो पुदीने का सीज़न आउट हो जाता है। वैसे तो डिपार्टमेंटल स्टोर जिंदाबाद, हर चीज़ आपको मिल जाती है हाइब्रिड फॉर्म में, लेकिन ये जब पुदीने का सीज़न था तो तब मैंने पुदीने को जो है वो ड्राई करके स्टोर कर लिया हुआ था। पुदीने के पत्ता पत्ता करके आप इसको छाँव में खुश्क करके स्टोर कर लें। और यकीन मानिए कि जब सीज़न का Pudina होता है ना, उसकी खुशबू बहुत ज़्यादा रिफ़्रेशिंग होती है। और ये देखें इसको आप मुख्तलिफ़ रेसिपीज़ में यूज़ करें, पराठे, कटलेट्स आप जिसमें भी यूज़ करेंगी, नगेट्स वगैरह बनाने में बहुत रिफ़्रेशिंग इसकी स्मेल होती है और बहुत ज़्यादा अच्छी जो है ना फ्रेगनेंस आती है खानों के अंदर। और ये जो पूरा जार है ना, ये मैंने इसका पाउडर बना के इसको स्टोर किया था और इतना जार भरने के लिए आपको कम से कम दो के जी Pudina लग जाता है, यकीन माने। और इसको आपने इसी तरह से ड्राई लीव्स को लेके आपने इसको ग्राइंड कर लेना है, जैसे हम मसाले ग्राइंड करते हैं। और ये जो एक चुटकी होती है ना, ये आप जब एक कटोरी रायता बनाते हैं ना तो यकीन मानिए कि एक चुटकी पाउडर जो है वो मोर देन इनफ होता है। मैं आपको बना के दिखाती हूँ, यहाँ पे आपको सीक्रेट भी बताती हूँ।
ये है जी मेरे पास मार्केट का रायता, जो पुदीने का रायता हमें रेस्टोरेंट्स में मिलता है। इसका कलर देखें, लाइट ग्रीन कलर का है। अभी इसको कर दें जी सेपरेट। और यहाँ मैंने लिया है थोड़ा सा दही, एक कटोरी जितना दही लिया है। दही जो है ये देखें, ये फुल किस्म का बड़ा ज़बरदस्त किस्म का जमा हुआ है। इसकी रेसिपी मैंने आप लोगों से शेयर की हुई है, उसको जाके लाजमी देखिएगा अगर नहीं देखी है आपने तो। तो इस तरह का बिल्कुल मार्केट जैसा थिक दही जमाने के मैंने आपको बहुत मज़े मज़े की टिप्स शेयर की हैं। इसको अच्छे तरीके से बीट कर लिया है हमने। अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे जी थोड़ा सा पुदीने का पाउडर। ये देखें हमने इसको ऐड किया है, ऐड करके इसको अच्छे तरीके से मिक्स किया है। तो आपने देखा है कि इसका कलर जो है सिर्फ ऐसा ही आया है जैसा नॉर्मली हमारे पास आता है जी ब्लैक पेपर का रायता बनाते हुए, जैसे हमने सिर्फ इसके अंदर काली मिर्चें ऐड की हों, वैसा ग्रीन कलर नहीं आया जैसा कि साथ पड़े हुए टिफ़िन के अंदर जो है ना वो मार्केट वाले रायते का आया हुआ है।
लेकिन इसके अंदर जो खुशबू है ना वो बेहतरीन किस्म की पुदीने की आ रही है। लेकिन फ़र्क कहाँ पे आता है, एक्चुअली जब हम घर में चीज़ें अपनी फैमिली के लिए यूज़ कर रहे होते हैं तो हम इनको बिल्कुल ऑर्गेनिक रखते हैं, लेकिन जब हम रेस्टोरेंट्स में या होटल में जब हमने प्रेजेंट करनी होती है तो हम उनको प्रेजेंटेबल भी बनाते हैं। तो यहाँ मैं आपको बताती हूँ कि क्या सीक्रेट यूज़ किया जाता है। यहाँ हम लेंगे जी ग्रीन कलर, फूड कलर, सब्ज़ कलर का फूड कलर लेंगे और जस्ट वन पिंच जो है ना वो हम इसके अंदर ऐड कर देंगे और इसको करेंगे अच्छे तरीके से मिक्स। और मिक्स करने के बाद अब हम इसमें से एक पिंच जो है वो यूज़ करेंगे। तो ये आपके सामने कलर है जी mint के रायते का, बहुत बेहतरीन किस्म का। तो ये एक चीज़ जो है वो अगर आप करना चाहें और आपको इस तरह का ग्रीन कलर चाहिए हो तो आप mint के पाउडर में इस तरह से ग्रीन कलर ऐड करें और बेहतरीन किस्म का mint का रायता जो है वो एक चुटकी पाउडर के साथ आप बना के तैयार कर सकती हैं। <laughs> तो यहाँ मुझे वो मकूला बड़ा याद आ रहा है, तो एक चुटकी सिंदूर की कीमत, तो यकीन माने यहाँ एक चुटकी पुदीने के पाउडर की कीमत तुम क्या जानो, यकीन माने कि बहुत ज़बरदस्त और बहुत झटपट रायता बन के तैयार हो जाता है। तो होप सो जी आज की वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल रही होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो फ्रेंड्स और फैमिली के साथ लाजमी शेयर कीजिएगा। दोबारा मिलूँगी नई रेसिपीज़ के साथ, नई टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ। दुआओं में रखिएगा याद। अल्लाह हाफिज़।